सो गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक कमाल का मकान जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्या क्या चीज़ें इस पर अवेलेबल हैं, अंदर कैसा है, एक्सटीरियर कैसा है, इंटीरियर कैसा है, सब कुछ आपको बताएंगे, बस वीडियो में बने रहिएगा। तो सबसे पहले नमस्कार। तो यार आज हम जो मकान लेकर आए हैं इसकी लोकेशन के बारे में बात करो तो Telpur Chowk से यहाँ पर इसकी दूरी होगी आपकी दो किलोमीटर और इस पर्टिकुलर जगह का जो नाम है वो है Harbajwala. तो सबसे पहले यहाँ पर बात करूँ मैं इसके फ्रंट के बारे में, तो यहाँ पर भले ही दोनों साइड आपको डेड पोर्शन मिलता है, लेकिन यहाँ पर जो रोड है वो आपकी पंद्रह फीट की है। एक्सटीरियर आप बाहर से देख सकते हैं कितना प्यारा दिख रहा है। रोड मैंने पंद्रह फीट पहले बता दी और सामने यहाँ पर मकान बन रहे हैं, यानी वेल सेटल कॉलोनी है और पूरा आपको यहाँ पर गढ़वाली मोहल्ला मिलने वाला है या फिर यहाँ के लोकल होंगे तो कम्युनिटी आपको बहुत ही प्यारी मिलने वाली है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम गेट ओपन करते हैं, देखते हैं कि अंदर आपको क्या क्या मिलता है। इंटीरियर देखना बहुत ज़रूरी होता है किसी भी मकान को एक बार विजिट करने से पहले। एक बार वीडियो में अगर आप देख लेते हैं तो ऐसे में कभी भी आपका टाइम वेस्ट नहीं होता है। जब आप उस प्रॉपर्टी में इंटरेस्टेड है तभी आप उसे विजिट करते हैं। अब इस मकान के जगह के बारे में बात करूँ तो एक सौ दस गज में ये मकान बना हुआ है, यानी यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है पार्किंग स्पेस नहीं मिलेगा। अगर हम यहाँ पर पार्किंग स्पेस रखते हैं तो ऐसे में आपको यहाँ पर बेडरूम या फिर इसमें कुछ कम स्पेस देखने को मिलता है, लेकिन टू व्हीलर के लिए आप यहाँ पर आराम से पार्किंग कर सकते हैं। आपको देख सकते हैं टू व्हीलर के लिए काफ़ी स्पेस है, यानी आपके चार पांच टू व्हीलर तो आराम से आ जाते हैं, यानी यहाँ पर चार पांच टू व्हीलर आपके आराम से पार्क हो जाते हैं। तो अब चलते हैं हम घर के अंदर। सबसे पहले यहाँ पर आप दरवाजे की क्वालिटी वगैरह देख सकते हैं कि किस लकड़ी से ये बना हुआ है। आपको यहाँ पर खुद फील करके लग जाएगा कि एक प्रीमियम क्वालिटी आपको यहाँ पर मिलती है। तो ओपन करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है डाइनिंग का स्पेस। तो पहले हम ले चलते हैं आपको बैठक में, क्योंकि जब भी आपके मेहमान विजिट करेंगे तो उनके लिए बैठक देखना तो बनता है। तो बैठक में आपको यहाँ पर सामने खिड़कियाँ मिल जाती है। ये इसका एग्जिट पॉइंट हो जाता है। जैसे कि होता क्या है, बैठक के लिए स्पेशल अलग सा पॉइंट आपको चाहिए होता है, वो किचन से एंट्री ना करें, एक सेपरेट उनके लिए दरवाज़ा होना चाहिए। तो ये दरवाज़ा आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ पर डाइनिंग स्पेस देख सकते हैं। डाइनिंग स्पेस में भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। यहाँ पर आपको सिंक मिल जाता है जहाँ पर आप हाथ वगैरह धो सकते हैं। किचन के बारे में बात करूँ तो मॉड्यूलर किचन आपको मिल जाता है। इंडक्शन वगैरह आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और किचन के ऊपर का जो उल्टी छत का डिजाइन मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो काफ़ी मतलब सिंपल रखा गया है, जो कि एक हद तक ठीक भी है, क्योंकि अगर यहाँ पर कुछ ज़्यादा एडवांस रखते तो ऑब्वियस सी बात है इसकी कॉस्टिंग हमारी ज़रूर बढ़ती। तो ऐसे में इसीलिए एक सिंपल सा और आपको अच्छा डिजाइन देखने को मिलता है किचन का भी। तो चलते हैं आप बेडरूम की तरफ। तो पहले बेडरूम में बात करूँ तो यार स्पेस आप देख सकते हैं, अच्छा खासा स्पेस है। अलमीरा अगर मैं यहाँ पर ओपन करूँ तो अलमीरा की ये क्वालिटी आप देखो कितनी प्रीमियम क्वालिटी आपको यहाँ पर मिलती है। लॉकर के साथ मिलता है, यानी आप चाहें तो इसे लॉक कर सकते हैं। यहीं पर आपको मिल जाता है एक एग्जिट पॉइंट जहाँ पर आप अपना फालतू सामान वगैरह रख सकते हैं, या फिर एक वॉशिंग एरिया भी बना सकते हैं। ठंडों के टाइम पे, गर्मियों के टाइम पे, जो भी आपको क्रिएट करना है, जो भी आपको अपने अकॉर्डिंग सूटेबल लगेगा वो चीज़ आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो पीछे का पोर्शन कुछ इस तरीके से नज़र आता है। अब ले चलते हैं आपको दूसरे बेडरूम में, जहाँ पर आपको मिलता है इसमें अटैच वॉशरूम। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। तो यहाँ पर आप पहले इस कमरे का साइज़ देखो कितना अच्छा खासा है। और इसके मैं अगर इंटीरियर के बारे में बात करूँ तो एक सिंपल सा सोबर डिजाइन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है।
और इसमें मिलता है आपको अटैच वॉशरूम। होता नहीं है कि यार एक रूम में तो अटैच वॉशरूम होना ही चाहिए, बहुत लोगों की डिमांड होती है ये, तो इसीलिए उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर ये डिज़ाइन वगैरह किया गया है। अब बाकी जो बेडरूम थे उनका वॉशरूम यहाँ पर आपको एक सेपरेट मिल जाता है, जिसका आप देख सकते हैं कि इंडियन टॉयलेट यूज़ किया है, जो कि ज़रूरत भी है। अगर आप किसी भी डॉक्टर के पास जाएंगे तो ऑब्वियसली बात है वो भी प्रेफर करता है Indian toilet will be better. तो यहाँ पर अब ले चलते हैं आपको छत में कि यार छत से कैसा नज़ारा दिखता है, और छत की यहाँ पर सीढ़ियों में जो पत्थर यूज़ हुए हैं उनकी क्वालिटी आप खुद देख सकते हैं कि ऑब्वियसली बात है आपको वीडियो में खुद नज़र आ रहा होगा कि ग्रिल से लेकर पत्थर तक कितनी प्रीमियम क्वालिटी है। तो छत में भले ही धूप हो रही है लेकिन ओपन करते हैं यहाँ पर दरवाज़ा तो सबसे पहले धूप की चमक के साथ खुलता है आपका ये स्पेस। जी हाँ, अब यहाँ पर एक चीज़ बताओ कि क्या आपका यहाँ पर पहली बार घर बनना है? बिल्कुल भी नहीं। ऑब्वियस सी बात है, आसपास के नज़ारे देखो, घर बने हुए हैं, वेल सेटल कॉलोनी है, आप अगल बगल सभी मतलब कि अच्छी खासी फैमिली वाले हैं। तो यार गाइस सामने से अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो जो फ्रंट का एरिया है जहाँ पर आपकी पार्किंग वगैरह, आप कार पार्किंग वगैरह आगे कर सकते हैं, तो इस तरीके का रोड का नज़ारा मिलता है। तो सबसे पहले डिमांड के बारे में बात करते हैं यार कि मैंने पहले बता दिया 110 गज में ये मकान बना हुआ है, काफ़ी प्रीमियम लोकेशन है, ऑलरेडी वेल सेटल कॉलोनी है, ऐसा नहीं कि पहली बार आप ही का घर बनना है। जो इसकी डिमांड रखी गई है ऑनर के द्वारा वो रखी गई है 42 लाख यानी 42 लाख रुपए। अब यहाँ पर ये होता है कि डील के वक्त क्या ये नेगोशिएबल है? बिल्कुल नेगोशिएबल है, लेकिन लिटिल बिट नेगोशिएबल हो सकता है, वो तो तब है जब आपको ये पसंद आता है। तो अगर आप इस घर को विजिट करना चाहते हैं तो सिंपल एक कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिया गया है, यहाँ पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जहाँ पर आप इस प्रॉपर्टी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
आगे भी ऐसी प्रॉपर्टीज़ देखते रहने के लिए आप doon properties के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आने वाली जो भी प्रॉपर्टी आपके बजट में बैठती है उसे सिंपली आप जल्दी से जल्दी वॉच कर पाएँ और हमसे कांटेक्ट करके अपने लिए सुनहरा घर बना पाएँ।